हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम voltage, kilovolt, current, watt, KVA, power factor, KVAR, KWH क्या होता है, इनका क्या मतलब होता है, आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं। बेसिकली देखा जाए तो सभी इलेक्ट्रिकल की काफी इंपॉर्टेंट टर्म्स होती है जिनका नॉलेज हमें होना चाहिए। तो आज के वीडियो में हम सभी टर्म्स के बारे में डिटेल में सीखने वाले हैं, तो आप वीडियो को केयरफुली वॉच कीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और स्टेप बाय स्टेप सीखने की कोशिश करते हैं। चलिए सबसे पहले हम समझ लेते हैं VOLTAGE क्या होता है। VOLTAGE बेसिकली देखा जाए तो potential difference between any of the two points is known as voltage. Suppose यदि हम डिटेल में समझे तो हमारे पास कोई दो पॉइंट्स है, इन दो पॉइंट्स के बीच में कुछ ना कुछ पोटेंशियल डिफरेंस होगा। तो इन दो पॉइंट्स के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है उसे हम बेसिकली VOLTAGE कहते हैं। यदि हम सिंपली कहें VOLTAGE की जो एसआई यूनिट होती है वो होती है वोल्ट। तो बेसिकली ये basically any of the two points, potential difference is between any of the two points is known as voltage. इसे हम यदि और अच्छे से समझे तो सपोज ये हमारे पास कोई कंडक्टर है और जैसे कि हम जानते हैं सपोज हमारे पास कोई भी एक पार्टिकल्स हो या कोई परमाणु हो या कोई अणु हो, तो इसमें हमारे पास तीन चीजें होती है, प्रोटॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं और न्यूट्रॉन होते हैं। बट इनके ऊपर अभी हमें बात नहीं करना है। सपोज हमारे पास कोई कंडक्टर है तो इसमें हजारों लाखों करोड़ों क्या हो गए, इलेक्ट्रॉन्स हो गए। बेसिकली क्या होगा, पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है या VOLTAGE क्या होता है, यहां से हम समझने की कोशिश करते हैं। जैसा कि हमारे पास एक कंडक्टर है, कंडक्टर में कई हमारे पास इलेक्ट्रॉन है, तो इस इलेक्ट्रॉन को इस कंडक्टर के अंदर मूव करवाने के लिए जितनी पोटेंशियल एनर्जी की जरूरत होती है या इलेक्ट्रिकल एनर्जी की जरूरत होती है उसे हम बेसिकली VOLTAGE कहते हैं। That means किसी भी कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रॉन को मूव करवाने के लिए जो एनर्जी की जरूरत होती है उसे हम VOLTAGE कहते हैं। यदि सिंपल कहे तो potential difference between any of the two point is known as voltage. चलिए अब अगली हमारी यूनिट आती है kilovolt. बेसिकली हमारे पास जो सिंपल VOLTAGE होता है 220 वोल्ट, 440 वोल्ट ऐसा वोल्ट होता है। तो ये सिंपल VOLTAGE होता है। बट ट्रांसमिशन लाइन में हमने सुना है 11 केवी की लाइन है, 33 केवी की लाइन है, 66 केवी की लाइन है। तो जहां पे भी VOLTAGE की रेंज ज्यादा होती है, हजार में होती है, हजार के लिए बेसिकली किलो लगता है। तो जहां पे भी VOLTAGE की रेंज ज्यादा होती है वहां पर हम kilovolt लगाते हैं। अगली बात आती है current की। चलिए अब बात आती है current की। Current को हम यदि समझे तो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिकल चार्जेस या electron or ions in any of the conductor is known as current. Basically किसी भी कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रॉन का जो फ्लो होता है उसे हम बेसिकली current कहते हैं। अब current और VOLTAGE में क्या डिफरेंस है चलिए हम समझ लेते हैं। बेसिकली क्या होता है, flow of electron in a conductor is known as current. That means electron का फ्लो जो होता है उसे हम current कहते हैं। बट जिस फोर्स के कारण, जिस फोर्स के कारण या जिस पोटेंशियल के कारण इस इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है उसे हम VOLTAGE कहते हैं। Simple flow of flow of electrons is known as current, but the force required to move electron is known as voltage. ये काफी सिंपल डिफरेंस है दोनों के बीच। बेसिकली जो current की यूनिट होती है वो होती है एम्पियर। चलिए, ये हमारा current की यूनिट होती है एम्पियर। चलिए, हमारी अगली यूनिट है RESISTANCE। RESISTANCE क्या होता है? Basically it is a property of material by which it can oppose the flow of electrons या फ्लो ऑफ current. बेसिकली क्या होता है, मटेरियल की एक प्रॉपर्टी होती है जिसके द्वारा हमारे मटेरियल जो कंडक्टर है, कंडक्टर से जो current फ्लो होता है उस current फ्लो होने का जो अपोज होता है वो बेसिकली RESISTANCE कहलाता है। सिंपली हमारे किसी भी कंडक्टर में जो current का फ्लो होता है उसका जो अपोज होता है उसे हम RESISTANCE कहते हैं। अब कंडक्टर में फ्लो ऑफ current का अपोज कैसे होता है, चलिए हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। सपोज हमने जैसा कि देखा कि हमारे पास जो भी कंडक्टर उसमें हजारों लाखों करोड़ों इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब क्या होता है, यदि उन्हें प्रॉपर स्पेस नहीं मिलेगा तो उनके बीच आपस में कोलोजन होगा। इन आपस में कोलोजन होने के कारण इनकी प्रॉपर्टी कम होगी, जिसके द्वारा इस कंडक्टर से जितना current फ्लो होना था उतना current फ्लो नहीं होगा। तो बेसिकली ये जो कोलोजन होता है इसी के कारण इलेक्ट्रॉन्स का जो फ्लो होता है वो कम होता है, उसी के कारण बेसिकली ये RESISTANCE होता है। इसका जो फॉर्मूला होता है आर इज इक्वल टू होता है rho L upon A. That means A इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया होता है, एल इसकी लंबाई होती है। यदि मोटाई ज्यादा होगी तो RESISTANCE कम होगा, RESISTANCE कम होगा ज्यादा current फ्लो होगा। आप यहाँ से इसका अंदाजा लगा सकते हैं। यदि लंबाई इसकी ज्यादा होगी, बेसिकली कंडक्टर की लंबाई यदि ज्यादा होगी तो RESISTANCE भी बेसिकली ज्यादा होगा, RESISTANCE बेसिकली ज्यादा होगा तो current कम फ्लो होगा। आप यहाँ से लगा सकते हैं, बेसिकली लंबाई के प्रोपोर्शनल होता है और क्रॉस सेक्शनल एरिया के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो ये बेसिकली RESISTANCE होता है। चलिए हमारा अगला पॉइंट आता है, अगली टर्म्स आती है watt। बेसिकली क्या होता है, it is total power consume by load is known as watt. That means हमारा जो लोड है जितनी पावर को कंज्यूम करता है उसे हम बेसिकली watt कहते हैं। इसे हम कह सकते हैं voltage into current into power factor का जो मल्टीप्लिकेशन होता है उसे हम बेसिकली पावर कहते हैं। हमारा जो लोड जितनी एनर्जी को कंज्यूम करता है उसे हम बेसिकली watt कहते हैं। ये और बेसिकली kilovolt क्या होता है, तो उसमें यदि हजार हो जाता है, ज्यादा टर्म्स ज्यादा watt होता है तो वहां पर हम हजार के लिए वहां पर kilovolt लगाते हैं, सिंपल। तो जितना जो लोड हमारा जितनी पावर को कंज्यूम करता है उसे हम बेसिकली watt कहते हैं। अगला हमारा पॉइंट है kVA। तो kVA क्या होता है, इसे आल्सो हम कहते हैं एपरेंट पावर के नाम से भी जाना जाता है। सपोज kVA क्या होता है, हमारा total power given to the load is known as kVA। यदि हम इसे समझे तो सपोज हमारे पास फॉर एग्जांपल हम समझ रहे हैं, सपोज हमारे पास 10 एम्पियर की कोई मोटर है जो हमारे पास 10 एम्पियर मोटर current लेती है।
अब यदि हमें इसे चलाना होगा तो इसे हमें चलाने के लिए 10 एम्पियर से कुछ ज्यादा current देना होगा। फॉर एग्जाम्पल हम एम्पियर से समझ रहे हैं ताकि आपका डाउट क्लियर हो सके। सपोज हम यहाँ से उसे 12 एम्पियर यहाँ से फ्लो करते हैं डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड से, और यहाँ पे मोटर को 10 एम्पियर मिलता है, तो जो लॉसेस होते हैं वह भी काउंट होते हैं। तो बेसिकली ये जो कितनी पावर को कंज्यूम कर रहा है, ये मोटर जितनी पावर को कंज्यूम कर रहा है वो उसका किलोवाट होगा, और इस मोटर को चलाने के लिए जितनी पावर दी गई है वो उसका kVA होगा। अब जो लॉसेस हो गए, जो Reactive power होगी वह भी इसमें काउंट। बेसिकली देखा जाए तो जो kVA होता है इसे हम टोटल पावर भी कहते हैं और एपरेंट पावर भी कहते हैं, और जो हमारा किलो या बेसिकली जो watt होता है उसे हम एक्टिव पावर कहते हैं, जितनी पावर एक्टिव यूज की गई है। तो kVA क्या होता है, total power plus apparent power होता है। I hope आपको क्लियर हुआ हो kVA और watt में क्या डिफरेंस होता है। अगली हमारी टर्म्स आती है kVAR। इसका फुल फॉर्म होता है kilovolt ampere reactive. Basically क्या होती है, Reactive power होती है, इसे हम यूजलेस पावर भी कहते हैं। That means reactive component द्वारा जितनी पावर का कंज्यूम किया जाता है उसे हम kVAR कहते हैं। ये पावर बेसिकली यूजलेस पावर होती है जो हमारे यूज में नहीं आती है। चलिए एक एग्जांपल से समझते हैं ताकि हमारे सारे डाउट क्लियर हो सके। सपोज ये हमारे पास कोई ग्लास है, ग्लास में इतना पानी भरा हुआ है, इतना स्पेस खाली है, तो बेसिकली क्या होगा, जितना पानी इसमें भरा हुआ है, जितना यूजफुल स्पेस है वो बेसिकली किलोवाट कहलाएगा, जितना खाली स्पेस है जो यूज में नहीं आ रहा है वो kVAR कहलाएगा, और जो टोटल ग्लास का जो स्पेस है वो बेसिकली kVA कहलाएगा, इसे हम टोटल पावर भी कहते हैं। I hope आपको क्लियर हुआ हो। चलिए अब सबसे इंपॉर्टेंट टर्म्स आती है power factor. इसे हम समझे तो cosine of angle between voltage and current is known as power factor. चलिए इसे हम थोड़ा अच्छे से समझ लेते हैं। बेसिकली क्या होता है, हमारे पास कोई भी पावर होती है उसमें voltage भी होता है और current भी होता है। हमारे पास जितनी पावर आ रही है उतने का हमें यदि यूज करना है तो voltage और current ने एक ही बेसिकली देखा जाए तो एक ही फेज डिफरेंस में होना चाहिए, voltage भी यहीं पर होना चाहिए और current भी यहीं पर होना चाहिए। बट हमारे पास जो इंडक्टिव लोड होता है, इंडक्टिव लोड के कारण क्या होता है, बेसिकली जो voltage होता है वो हमारा 90 डिग्री आगे होता है और current क्या हो जाता है, पीछे हो जाता है। वही यदि हम कैपेसिटिव लोड में देखें तो voltage हमारा बेसिकली देखा जाए तो यहीं पर होता है और current हमारा 90 डिग्री लीड करता है। तो ये लोड के ऊपर डिपेंड करता है। तो बेसिकली यह एंगल जो हो जाता है, इस एंगल के कारण पूरी पावर का हम यूज नहीं कर पाते हैं, इसीलिए हम इस पावर को जो इस एंगल को कम करने के लिए वहां पर power factor connect basically capacitor connect करते हैं। वैसे तो इसके ऊपर हमने डिटेल में वीडियो बनाए, जस्ट ओवरव्यू के लिए हम समझ रहे हैं। तो हमें बेसिकली कैपेसिटर हम power factor को कम करने के लिए इसीलिए कनेक्ट करें ताकि जो एंगल हो सके इस एंगल को हम कर सक, कम कर सके। जितना एंगल कम होगा, जितना सही फेज में होगा, उतनी ही हम पावर को ज्यादा कंज्यूम कर सकेंगे। तो cosine of angle between voltage and current is known as power factor.
यदि आप इसके ऊपर डिटेल में सीखना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां जाके आप सीख सकते हैं। अगली हमारी सबसे इंपॉर्टेंट टर्म्स आती है KWH, या जिसे हम यूनिट भी कह सकते हैं। बेसिकली हमारे पास कोई भी लोड है जिसकी यूनिट kilovolt में दी गई है, तो कोई भी यूनिट, कोई भी लोड जो जिसकी यूनिट kilovolt में दी गई है, यदि हम उसमें आवर का मल्टीप्लाई करते हैं तो वो बेसिकली KWH unit कहलाती है। सपोज हमारे पास एक kilovolt का कोई लोड है, एक kilovolt का कोई लोड यदि एक घंटे तक हमारे पास चलता है तो वो हमारे पास बेसिकली एक यूनिट बनाता है। बेसिकली क्या होगा, देखिए एक kilovolt बराबर कितना होगा, एक हजार watt. एक हजार watt का कोई लोड यदि एक घंटे तक हमारे पास चलता है तो बेसिकली एक यूनिट पावर का कंजम्पशन करने वाला है। यदि दो kilovolt का कोई लोड है तो वो एक घंटे तक चलेगा तो वो दो यूनिट का कंजम्पशन करेगा, दो घंटे चलेगा तो चार यूनिट का कंजम्पशन करेगा। बेसिकली kilovolt में यदि हम आवर का मल्टीप्लाई कर देते तो वो हमारी बेसिकली यूनिट होती है। सो आई होप आपको सभी यूनिट्स बेसिकली क्लियर हुई हो। यदि फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट्स में जरूर पूछे और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करें। सो आज के लिए इतना ही। Thanks friends.